तो देख सकते हैं आचुका है कोश्चान बर्ग आठ बर्ग साथ का कोश्चन है प्रसनावलेई एक दोसमलवे का चोथा कोश्चन है और सवाल दिया गया है बढ़ते करम में लिखना है बढ़ते करम में दिजेगा बाबू को सबसे पहले हम लोग बढ़ते करम का उधार नहीं समझेंगे ंधार में इसकोल हुता है इसका जनम हुगा हुगा कि नहीं तो हती चुकी है फिर माले यह तनी बढ़ गया तनी बढ़ गया बढ़ गया कि नहीं फिर इससे ज्यादा तनी का हो गया बढ़ गया तई बढ़ते करम हो रहा है कौन सा करम हो रहा है बढ़ते करम हो रहा है हो रहा है कि नहीं हो रहा है तो बढ़ते करम में हम सबसे पहले कौ सब्रस्चाइए कि शोटी संक्राइए थे चैनिवर के तो फिर आजाईए द्यान दिजेगा तो हमारा ये कौन नंबर कोस्चन है कौन सा कोस्चन है बात नहीं होना चाहिए को नमबर यहाँ पर हम question लिखेंगे लिख लेंगे पहले को नमबर माइनस 8 है साइलेंट 12 है माइनस 5 है 15 है 20 है माइनस 2 है समझ में आ गया इस question को बताने के पहले हम आपको एक चीज जिसमें बता देना चाहते है कि 2 में और 12 में कौन बड़ा है 12 बड़ा है अगर माइनस अगर लग गया तो 2 बड़ा हो जाएगा अगर माइनस अगर नहीं लगेगा तो है 12 बड़ा है अगर माइनस अगर लग गया तो 2 बड़ा हो जाएगा समझ में आ गया माइनस लग गया तो जो छोटा है वह बड़ा होता है अब देखिए इस question को बनाने के लिए सबसे पहले आपको इसको एक line में सजाना होगा माइनस वाला सब एक जगा कर लिए माइनस 8 माइनस 5 माइनस 5 माइनस 2 कर लिए हो गया फिर लिख लिए 20 फिर लिख लिए 12 फिर लिख लिख लिए 15 एक line में हो गया माइनस वाला एक जगा पलास वाला अब देखिए अब हम इसको सजा करके लिखेसंगे बड़ते करम में सबसे छोटा इसमें से लिखेंगे माइनस 2 सबसे छोटा है की बड़ा है यह बताईए माइनस वाला में माइनस दो छोटा है की बड़ा है बड़ा हो गया तो छोटा कौन हो गया माइनस साथ तब लिखेंगे माइनस तब लिखेंगे माइनस माइनस आठ से बड़ा है माइनस पांच अब माइनस पांच से बड़ा है माइनस दो अब दो से बड़ा क्या है अब इसमें दिया गया है बारह और बारह से बड़ा क्या है और पंदरह से बड़ा क्या है तो ये रहा इसका बढ़ते करम कौन सा करम रहा बढ़ते करम समझ में आ गया हम इसके ख़व नमबर question आपको समझाने का प्रयास करते हैं ख़व नमबर देखेंगे यहाँ सबसे पहले हम माइनस वाला एक जगा लिख लेंगे माइनस दो, माइनस चार, ख़व नमबर से माइनस लिख लेंगे पांच, जीरो, आठ हो गया अब माइनस वाले में हम सजाएंगे, जो सबसे बड़ा होगा वही छोटा होगा माइनस 15, माइनस 4, बहुत बढ़िया माइनस 2, 10 हमारे के बुलिए जीरो, जीरो, तर पांच, पांच, तर आठ यह बन चुका है आपका प्रसन, ठीक है कि नहीं और इस कोस्चन को आप लोग बार-बार प्रेक्टिस कीजिए प्रसनावली, एक दसम लवेक का यह प्रसन 4 है बर्ग साथ का यह कोस्चन है काफी महत्ता पूर्ण रखता है मैथेमेटिक्स में यह कोस्चन यह मैथ जिस वच्चे को आ गया सेट करने जिसको आ गया समझे कि उसको हर कलास का आधा मैथ समझ में आ गया उतार सकते हैं आप इसे ठीक है और वीडियो देखिए अगर सवाल समझाने का ट्रिक अगर अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कीजिए